गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? कक्षा सेवेंथ की मैथ्स की क्लास में आप सबका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे बच्चों chapter8 व्यंजकों का गुणनफल एवं सर्वसमिकाएँ। इसका अभ्यास एट ई तक जो है वो हम लोगों ने हल कर लिया है। अब हमें अभ्यास एट एफ जो है वो हल करना है। तो बच्चों यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जब हमने एट ई स्टार्ट किया था तब हमने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सर्वसमिका बताई थी, ठीक है। तो उसे रिवीजन के लिए मैं एक बार रिपीट कर दे रही हूँ क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको याद ही होनी चाहिए। ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या पढ़ा था बच्चों हमने? A square plus two A B plus B square. इस सर्वसमिका पर आधारित बच्चों हमारे पास जो है वो सवाल थे अभ्यास एट ई के। तो अब अभ्यास एट एफ प्रश्नावली जब हम पढ़ने जा रहे हैं तो इसके लिए इसी टाइप की एक और सर्वसमिका है जो कि वह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा अच्छे से और वो आगे तक आपको काम आएगी, हमेशा ही काम आएगी, तो ज़रूर याद कर लीजिएगा। ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है बच्चों? A square minus two A B plus B square, ठीक है। तो ये माइनस वाली जो यहाँ पर क्या देख रहे हैं हम बच्चों, यहाँ इसके बीच में प्लस की जगह पे कौन सा चिन्ह है? माइनस का चिन्ह है। तो जो हमारे ए और बी का स्क्वायर वाले पद हैं वो तो धनात्मक ही हैं, लेकिन जो बीच वाला पद है हमारा वो क्या है? ऋणात्मक है। A minus A square minus two A B plus B square है। तो ये सर्वसमिका भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ये भी जो है आपको अच्छे से याद करनी है। इस सर्वसमिका पर ही आधारित जो है इस प्रश्नावली के सारे सवाल हैं। तो हाँ बच्चों, अब इस प्रश्नावली में जो है हम बढ़ रहे हैं अभ्यास एट एफ की ओर। जिस तरीके से मैंने इस प्रश्न को हल करवाया था कि इनका गुणा कैसे किया गया है, तो इसके लिए हमने बच्चों किया था, दो विधि की थी, एक तो स्तंभ विधि की थी और दूसरी पंक्ति विधि की थी, ठीक है। तो उसी तरीके से मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो हमारे पास ये वाला जो है वो फार्मूला प्राप्त हो जाएगा, ठीक। तो इसी फार्मूले पर आधारित जो प्रश्नावली एट एफ है, आइए हम इसके प्रश्न हल करते हैं। हाँ बच्चों, ये एट एफ का पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ उसके पहले एक निर्देश दिया हुआ है बच्चों, सर्वसमिका ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square की सहायता से मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हमें इसी सर्वसमिका का प्रयोग करके और जो आगे के क्वेश्चन दिए हैं उनके मान ज्ञात करने हैं बच्चों। तो ये माइनस वाला जो है ये इसमें फार्मूला लगेगा और हमें ये सारे क्वेश्चन हल करने हैं इसी तरीके से जैसे कि इसके पहले वाले चैप्टर, पहले वाले प्रश्नावली में हमने किए थे एट ई में, ठीक है।
तो आइए देखिए, चलिए कर, देखते हैं कैसे करना है इसको। तो सर्व, सबसे पहले बच्चों हम क्या करेंगे ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए, सर्वसमिका सबसे पहले लिखेंगे, हमारी कौन सी यूज़ हो रही है, ठीक है। तो हमारी कौन सी सर्वसमिका इसमें लगेगी, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square, ठीक है। ये हमारी सर्वसमिका इसमें यूज़ होगी। अब यहाँ पर इस सर्वसमिका में, ठीक है, सर्वसमिका में यहाँ ध्यान दीजिए, जो हमारा पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, ये पहला क्वेश्चन है बच्चों, पार्ट नहीं है, पहला क्वेश्चन है। <coughs> तो पहला क्वेश्चन बच्चों दिया हुआ है हमारा सर्वसमिका में, पहला क्वेश्चन x माइनस फाइव का होल स्क्वायर। तो सर्वसमिका में हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे कि ए बराबर क्या दिया हुआ है यहाँ पर x, और बी बराबर क्या दिया हुआ बच्चों फाइव, ठीक है। ए बराबर x, बी बराबर फाइव, समझ में आ रहा है ना बच्चों। तो बस यही मान हमें रखने हैं। अब ये मान जो हमारे दिए हुए हैं वो इस सर्वसमिका में हम रख देंगे। चलिए देखते हैं आगे इसे कैसे हल करेंगे। यक्स माइनस फाइव का स्क्वायर बराबर पहला क्या है ए स्क्वायर, ए की जगह क्या है बच्चों हमारे पास यक्स है, तो क्या लिखेंगे यक्स का स्क्वायर माइनस टू, टू के बाद ए दिया है, ए क्या है हमारा यक्स, फिर दिया है बी, बी क्या चीज़ है बच्चों फाइव है, प्लस बी का स्क्वायर यानी फाइव का होल स्क्वायर। समझ में आया ना बच्चों ये हमने कैसे मान रखा है। बस जो हमारी सर्वसमिका है उसमें हमने ए की जगह यक्स, बी की जगह फाइव रख दिया है। क्या आ जाएगा बच्चों यक्स स्क्वायर, पाँच दूनी दस, यक्स माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह आएगा, प्लस फाइव का स्क्वायर करेंगे यानी पाँच का दो बार गुणा, पाँच का दो बार गुणा यानी पाँच गुणे पाँच यानी पच्चीस, ठीक है। बस यही हमारा आंसर हो गया। बहुत ही आसान क्वेश्चन है बच्चों, ये सारे क्वेश्चन इसी तरीके से हैं जो कि आपसे बन जाएंगे। इसका second question, third question, fourth, five, six, six question जो है वो सिंपली इसी तरीके से दिए हुए हैं और आपको हल करने हैं। इसका क्वेश्चन नंबर एक और देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर मैं फोर बता दे रही हूँ एक, तो इसको आप देख लीजिए और ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं बच्चों क्या कह रहा है हमारा, three x minus two y का होल स्क्वायर। कुछ नहीं करना बच्चों, हमें क्या करना है हल करते समय, सबसे पहले हमें क्या लिखना है बच्चों सर्वसमिका। तो कौन सी सर्वसमिका यूज़ होगी, सबसे पहले हम ये पहचानेंगे तो देखेंगे ए माइनस, यहाँ माइनस लगा यानी ए माइनस बी का स्क्वायर वाली सर्वसमिका यूज़ होगी। तो सर्वसमिका वैसे इसमें स्टार्टिंग में ही दिया है नोट, अगर मान लीजिए एग्जाम में नहीं आता तो आपको पहचानना होगा कि कौन सी सर्वसमिका इसमें यूज़ होगी। तो सर्वसमिका ए माइनस बी का स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square. याद होना चाहिए बच्चों, याद जरूर कर लीजिएगा, प्लस वाला फार्मूला भी और ये माइनस वाला फार्मूला भी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सर्वसमिका में, अब इस सर्वसमिका में ए बराबर ए की जगह क्या दिख रहा है बच्चों, थ्री एक्स दिख रहा है, और बी की जगह क्या दिख रहा है बच्चों, टू वाई दिख रहा है। तो सर्वसमिका में ए की जगह हम थ्री एक्स रख देंगे और जहाँ जहाँ पर बी है वहाँ पर हम टू वाई रख देंगे। टू वाई रखने पर क्या आ जाएगा, three x minus two y का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, ए स्क्वायर यानी थ्री एक्स का whole square minus two, A की वैल्यू क्या दी है बच्चों, थ्री एक्स, बी की वैल्यू क्या दी हुई है, टू वाई। समझ में आ रहा ना, ये डॉट का निशान मतलब होता है कि आपस में गुणा, आप गुणे का निशान भी लगा सकते हैं और डॉट का निशान भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब बी स्क्वायर यानी टू वाई का होल स्क्वायर, समझ में आ रहा है ना बच्चों, कुछ नहीं किया, केवल ए और बी के मान हमने इस सर्वसमिका में रख दिए हैं। करिए तो थ्री एक्स का स्क्वायर का मतलब हुआ nine x square, three x का गुणा थ्री एक्स से करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, नाइन एक्स स्क्वायर। तीन दूनी छः और छः दूनी बारह, चिन्ह माइनस है तो माइनस रहेगा, तो चार तीन बारह हो गया और एक्स और वाई दिया है तो एक्स वाई हो गया, प्लस टू वाई का स्क्वायर करेंगे यानी टू वाई का दो बार आपस में गुणा, two y into two y यानी फोर वाई स्क्वायर। बस यही इसका आंसर हो गया। समझ में आ रहा है ना बच्चों, बहुत ही आसान से सवाल हैं ये, ये सारे सवाल आपसे बन जाएंगे। इसका second question, third question, fifth question और सिक्स क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन आपके होमवर्क हैं और मुझे उम्मीद है कि ये सारे क्वेश्चन आपको बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। सभी प्रश्नों में इसी सर्वसमिका का प्रयोग करना है और ए की जगह देखना है क्या है और बी की जगह क्या है और वो मान हमें रख देना है, ठीक है। तो ये आपको अपने होमवर्क करने हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते बच्चों। हाँ बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेवन दिया हुआ है, एक वर्गाकार खेत की एक भुजा की माप three x minus y metre है, तो खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। वर्गाकार मतलब जैसे ये वर्ग, वर्गाकार आकृति किसे कहते हैं बच्चों, जिसकी चारों भुजाएं क्या होती है आपस में बराबर होती है। ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, चारों भुजाएं क्या होंगी, बराबर होती है। ऐसी आकृति क्या कहलाती है बच्चों, वर्ग आकृति कहलाती है। तो अगर इसकी एक भुजा, कोई भी भुजा यदि दी हुई है, मान लीजिए इसमें three x minus y metre दी हुई है, तो इसकी सारी भुजाएं क्या होंगी, three x minus y metre होंगी। और वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का सूत्र इसके लिए क्या होता है बच्चों? भुजा का स्क्वायर। एक भुजा कोई भी दी होगी उसका हम मल्टीप्लाई कर देंगे दो बार तो वो हमारा क्या हो जाएगा, उस खेत का क्षेत्रफल हो जाएगा या वर्गाकार आकृति का क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से इस प्रश्न को हल करना है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, दिया है। क्या चीज़ दिया है बच्चों? वर्गाकार खेत की भुजा कितनी दी हुई है, three x minus y metre. ठीक है, ये हमें दिया हुआ है। अब खेत का क्षेत्रफल ज्ञात करना है हम ना, तो खेत का क्षेत्रफल, खेत का नहीं, यहाँ वर्गाकार भी लिखिएगा। कैसा खेत है हमारा, वर्गाकार है। तो वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, भुजा का स्क्वायर। ये फार्मूला ही होता है, आपको याद ही रखना है कि क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर। वैसे अगर आयत का देखा जाए क्षेत्रफल क्या होता है बच्चों, तो आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। अब चूंकि इसकी लंबाई भी वही है, चौड़ाई भी वही है, यानी भुजा का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो भुजा क्या है बच्चों, थ्री एक्स माइनस वाई, तो थ्री एक्स माइनस वाई का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, इतना मीटर स्क्वायर का स्क्वायर यानी इतना मीटर। ठीक, अब यहाँ पे मीटर एक बार मीटर है, फिर दो बार किया है तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आइए करते हैं। अब यहाँ पर हमारा सर्वसमिका लग जाएगी, तो थ्री एक्स माइनस वाई, यहाँ सबसे पहले हम सर्वसमिका लिखेंगे। क्या है, चूँकि ए माइनस बी का स्क्वायर बराबर होता है A square minus two A B plus B square. ठीक है, समझ में आ रहा है ना बच्चों। अब इसी को हम इस पर अप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, देखिए ए की जगह थ्री एक्स, बी की जगह वाई, ए की जगह थ्री एक्स और बी की जगह वाई रखने पर। ठीक है, अब ए की जगह थ्री एक्स और बी की जगह वाई रखेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री एक्स का whole square minus two, A की वैल्यू है थ्री एक्स, बी की वैल्यू क्या है बच्चों, वाई, प्लस वाई का स्क्वायर, वाई की जगह बी की जगह क्या है, वाई है, तो वाई का स्क्वायर। ये समझ में आ रहा है ना बच्चों, केवल हमने ए और बी का मान पुटअप कर दिया है बच्चों। थ्री एक्स का होल स्क्वायर का मतलब क्या हुआ कि नाइन एक्स स्क्वायर माइनस तीन दूनी छः x y plus y square. ठीक है, ये हमारा यहाँ साथ में बच्चों ये मीटर स्क्वायर ज़रूर लिखिएगा, उसकी यूनिट लिखना ज़रूरी है। यानी हमारे पास क्षेत्रफल कितना प्राप्त हो गया, इतना मीटर स्क्वायर, स्क्वायर या मीटर गुणे मीटर, इसको वर्ग मीटर भी लिख सकते हैं। स्क्वायर का मतलब होता है वर्ग, तो वर्ग मीटर लिखिए या मीटर स्क्वायर लिखिए, एक ही बात है। ठीक, उत्तर आप अलग से लिख लीजिएगा। आता है वर्गाकार उत्तर, खेत का क्षेत्रफल nine x square minus six x y plus y square वर्ग मीटर होगा। ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। समझ में आ गया ना बच्चों? चलिए अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। हाँ बच्चों, क्वेश्चन नंबर आठ दिया है, एक खेत में x माइनस टू वाई क्यारियाँ हैं, प्रत्येक क्यारी में x माइनस टू वाई पपीते के पौधे लगे हैं। तो हमें क्या क्या ज्ञात करना है बच्चों? खेत में कितने पपीते के पौधे हैं, और सेकंड है यदि x बराबर टेन और y इक्वल टू वन तो कुल पौधों की संख्या हमारे पास कितनी है। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न बच्चों हमने इसके जस्ट पहले वाली प्रश्नावली में भी हल किए हैं। हमारे पास क्या दी हुई हैं? क्यारियाँ दी हुई हैं, और एक क्यारी मतलब हो गई कि कितने जो है वो लाइन बनी हुई है। ठीक है, और उसके बाद फिर प्रत्येक क्यारी में कितने पौधे लगे हुए हैं वो भी दिया हुआ है। तो कुल पौधों की संख्या ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, क्यारियों की संख्या में और पपीते के पौधों की संख्या का, प्रत्येक क्यारी में लगे पपीते के पौधों की संख्या का मल्टीप्लाई कर देंगे। आइए करते हैं। जो चीज़ें दी हैं पहले वो लिखेंगे। दिया है खेत में क्यारियों की संख्या कितनी दी हुई है बच्चों, एक्स माइनस टू वाई। ठीक है, ये है। और प्रत्येक क्यारी में कितने पौधे दिए हैं, प्रत्येक क्यारी में पपीते के पौधों की संख्या कितनी है, एक्स माइनस टू वाई, ये भी वही है। तो हमें कुल कितने पौधे लगे वो ज्ञात करना है। तो अतः खेत में पपीते के कुल पौधों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, क्यारियों की संख्या इंटू प्रत्येक क्यारी में पौधों की संख्या। पपीते के पौधों की संख्या। ठीक है, क्यारियों की संख्या कितनी है, एक्स माइनस टू वाई, और पौधों की संख्या भी कितनी है, एक्स माइनस टू वाई। ठीक है, ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक्स माइनस टू वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ पर क्या होगा बच्चों, सर्वसमिका हमारी दी हुई है। क्या सर्वसमिका है? ए माइनस बी का स्क्वायर बराबर होता है A square minus two A B plus B square. ठीक, अब यहाँ पर ए बराबर क्या रखेंगे, एक्स दिख रहा है ना एक्स, और बी बराबर क्या दिख रहा है, टू वाई। तो रखने पर सर्वसमिका में ये दोनों चीज़ें रखेंगे, क्या प्राप्त हो जाएगा बच्चों, ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर माइनस टू ए की वैल्यू एक्स, बी की वैल्यू टू वाई और प्लस बी स्क्वायर यानी टू वाई का होल स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना बच्चों? बिल्कुल उसी तरीके से किया है, ए और बी का मान जो है हमने रख दिया है। एक्स स्क्वायर दो दूनी चार X Y plus four Y square, ये हमारे पास कुल पौधों की संख्या प्राप्त हो गई। ठीक है, तो कुल कितने पौधे बच्चों, इतने पौधे हैं। फिर इसके बाद ये भी दिया हुआ है, इसका सेकंड पार्ट दिया है कि यदि, अब इसका सेकंड पार्ट भी दिया ना, यदि यक्स बराबर टेन और वाई इक्वल टू वन तो पौधों की संख्या कितनी होगी, तब पौधों की संख्या X square minus four X Y plus four Y square में एक्स बराबर टेन और वाई बराबर वन रख दिया जाए। ठीक है, जहाँ जहाँ पर भी बच्चों एक्स है वहाँ पर हमें टेन रखना है और जहाँ वाई है वहाँ पर वन रखना है। क्या आ जाएगा बच्चों, टेन का square minus four into ten, Y की जगह क्या रखेंगे बच्चों, वन, फोर वाई स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर। ठीक है, टेन स्क्वायर यानी कितना हो गया बच्चों, टेन इंटू टेन यानी हंड्रेड। ठीक, समझ में आ रहा है ना बच्चों? और फोर का गुणा टेन से होगा कितना जाएगा, फोर्टी, और फोर इंटू वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर यानी वन, और उसमें फोर का मल्टीप्लाई होगा तो फोर। ठीक, तो वन हंड्रेड फोर में से फोर्टी गया तो कितना आ जाएगा बच्चों, वन हंड्रेड फोर। ठीक है, ये सौ में से ये चालीस गया साठ आएगा और साठ और चार हो गया चौंसठ, यानी कितना हो गया सिक्सटी फोर पौधे टोटल हमारे पास हैं। आंसर आप अलग से लिख दीजिएगा। उत्तर क्या, कुल पौधों की संख्या, उत्तर अतः कुल पौधों की संख्या सिक्सटी फोर होगी, या खेत में सिक्सटी फोर पौधे होंगे। ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। इसे लिखना अलग से ज़रूरी है बच्चों। इसका क्वेश्चन नंबर नाइन बच्चों इसी तरीके का है और उसमें कलम का मूल्य दिया हुआ है और कलम एक कलम का मूल्य दिया है और टोटल कितनी उसने कलम चाहिए उसको टू एक्स माइनस वाई दिया हुआ है। तो ये भी बिल्कुल इसी तरीके से है, इसमें भी two x minus y into two x minus y आएगा और उसका होल स्क्वायर बनेगा। तो क्वेश्चन नंबर नौ और जो भी आएगा उसके बाद फिर उसमें एक्स और वाई की वैल्यू रखनी है। क्वेश्चन नंबर नाइन बच्चों आपका होमवर्क है, इसी तरीके से करना है, आप इसे घर पे करिएगा। आशा करते हैं कि आपको जो पढ़ाया जा रहा है वो समझ में आ रहा होगा बच्चों, और अगर समझ में नहीं आ रहा है बच्चों तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।